तो हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है वंस अगेन आपका पॉलिटेक्निक के number one channel RACEVA ACADEMY में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जो यूपी पॉलिटेक्निक का काउंसलिंग होगा, किस तरीके से आप काउंसलिंग के लिए अपने कॉलेज को सेलेक्ट करोगे, कैसे एक लिस्ट घर बैठे आप अपना अपने कॉपी पे बनाओगे, ताकि उस लिस्ट को बनाकर जब आप काउंसलिंग के लिए जाओगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। और अगर आप एक्स्ट्रा वर्क करके अपनी चार्ट प्रिपेयर कर लेते हो कॉलेज इंस्टीट्यूट का, ट्रेड का, तो आप तीन साल उसका बेनिफिट्स लोगे। अगर जल्दीबाजी में काउंसलिंग करा दिए तो तीन साल तक तुम्हें पछताना पड़ेगा, यार अच्छे से काउंसलिंग कराए रहते तो अच्छा कॉलेज मिल जाता या फिर अच्छा ट्रेड मिल जाता। तो वीडियो को ध्यान से देखना, तुम्हारे लिए बहुत ही ज़्यादा नॉलेजेबल वीडियो होने वाली है, क्योंकि बिल्कुल बारीकियों से बताऊंगा कि कैसे काउंसलिंग के लिए तुम्हें अपना घर बैठे पहले अपना पेपर तैयार करना है, कॉलेज लिस्ट तैयार करनी है, ताकि जिस ट्रेड में तुम एडमिशन लेना चाहते हो वो मिल पाए, जिस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हो वो मिल पाए। तो इसके लिए तुम्हें jeecup की ऑफिशियल वेबसाइट पे आना होगा और एक सादे पेज पे या एक पेज पर तुम जिस तरीके से मैं बताने जा रहा हूँ उसी तरीके से अपना चार्ट प्रिपेयर करना या कॉलेज लिस्ट प्रिपेयर करना या ट्रेड लिस्ट, ताकि आप पचास साठ कॉलेज, अगर आपका रैंक ज़्यादा है तो कम से कम जब चॉइस लॉक करोगे तो मैं मान के चलता हूँ अगर आपका दस हज़ार के अंदर रैंक है तो पचास मिनिमम पचास चॉइस लॉक करना, उससे अधिक है तो उससे अधिक, समझे। चलो तो देख, इसके लिए आपको करना क्या है, जैसे ही होम पेज पे आओगे आपको एक यहाँ पे पॉपअप करता हुआ डिस्प्ले शो कर रहा होगा जिसमें लिखा है इंस्ट्रक्शन फॉर काउंसलिंग के लिए है अलग है, हेल्प सेंटर के लिए अलग है। आपको क्या चाहिए, आपको चाहिए इंस्टीट्यूट वाइज सीट अवेलेबल। आपको देखना होगा कि किस इंस्टीट्यूट में, किस कॉलेज में कितना सीट है, और यहीं से आपका ट्रेड का भी क्लियर हो जाएगा कि कहाँ कितना ट्रेड है। तो आप इसको क्लिक करके यहाँ का पीडीएफ डाउनलोड करोगे और एक फाइल आपके मोबाइल पर डाउनलोड होगी डाउनलोड हो जाएगी जिसमें पूरा का पूरा कॉलेज लिस्ट ही शो हो जाएगा विथ सीट की किस कॉलेज में कितनी सीट है, कितना कितना ट्रेड है, सब कुछ पता चल जाएगा घर बैठे आपको पूरे इंडिया का। तो आपको अगर सरकारी कॉलेज का चाहिए तो आप इसमें से छाटोगे, ये छटनी करनी है आपको। मैंने कॉलेज लिस्ट अलग टॉप ट्वेंटी दे रखा है, नहीं देखे हैं तो top twenty U P polytechnic college by RACEVA ACADEMY लगा के सर्च कर लेना, या फिर जिस भी पॉलिटेक्निक पे आपको या टॉपिक पे वीडियो चाहिए वो टॉपिक सर्च करो यूट्यूब में और लास्ट में बाय RACEVA ACADEMY लगा दो, बेहतरीन जानकारी मिलेगी, समझे।
तो तुम्हें गवर्नमेंट कॉलेज की चाहिए तो तुम्हें गवर्नमेंट कॉलेज का लिस्ट मैं अलग से दे रखा हूँ। और यहाँ पे देखो ये पूरा पूरे यूपी की बात हो रही है, जितने भी लिस्ट हैं सबका दिया गया है, तो सबसे आपको मतलब नहीं है। यहाँ पे देखना ये ब्रैकेट में जो लिखा है एडेड लिखा है, मतलब ये एडेड कॉलेज है, ये एडेड कॉलेज है। एडेड क्या होता है, अर्ध सरकारी होता है। एक सौ पचास आपका गवर्नमेंट है, उन्नीस आपका अर्ध सरकारी कॉलेज है। अर्ध सरकारी भी मिल जाए, अगर आपको गवर्नमेंट नहीं मिलता है तो अर्ध सरकारी को कम मत जानिए, ये बहुत ही बेस्ट है। और इसी कॉलेज में मान लो एक पहले नंबर पे दिया गया है जनता पॉलिटेक्निक गाजियाबाद, ठीक है, भुवनेश्वर सॉरी बुलंदशहर, ये एडेड कॉलेज है। तो आपको यहाँ से इससे पता चलता है, देखो ये आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है इसका जानना कि कितने सीटें हैं किस ट्रेड में, समझे। देखो तो इसमें लिए देखो तुम्हें करना क्या है, ये ट्रेड कोड होता है, ये तुम्हें लिखना होगा। कैसे लिखना होगा, मान लो तुम्हें पचास कॉलेज लॉक करना है तो तुम एक दो तीन अपना नंबरिंग रख लो कि मुझे पहले नंबर पे लखनऊ का कॉलेज चाहिए या फिर हैदराबाद, चाहे जो भी लखनऊ का चाहिए चाहे गाज़ियाबाद का चाहिए, आप बना लो, कानपुर का चाहिए, जो भी। तो आप लिखोगे कि गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक लखनऊ पहले नंबर पर रख लो, दूसरे नंबर पे कानपुर रख लो, फिर गोरखपुर रख लो, गाज़ियाबाद रख लो, जो भी कॉलेज चाहिए आप एक से लेकर जितना भी बनाना है लिस्ट अपनी तैयार करोगे। और लिस्ट कैसे तैयार करोगे, दो चीज़ें तुम्हारे लिए हैं, या तो तुम कॉलेज को टारगेट करो कि मुझे इस कॉलेज में एडमिशन चाहिए, दूसरा पॉइंट, या फिर तुम इस ट्रेड को चूज करोगे कि तुम्हें किस ट्रेड में जॉब करनी है, उसी ट्रेड की तुम पढ़ाई करोगे। तो सबसे बेस्ट ये दूसरा वाला ऑप्शन है, आपका जो पसंदीदा ट्रेड हो, जिस ब्रांच से आप पढ़ाई करना चाहते हो उसको चूज करना। कॉलेज बहुत ज़्यादा मायने नहीं रखता है, आपका ट्रेड मेन है कि आप इलेक्ट्रिकल से कर रहे हो, सिविल से कर रहे हो, मैकेनिकल कर रहे हो। हो सकता है आप कॉलेज के चक्कर में गवर्नमेंट कॉलेज कोई हाईलाइटेड कॉलेज है उसमें एडमिशन ले लिया और एक अच्छा ट्रेड नहीं लिया जिसका फ्यूचर ही नहीं है, तो आपका चीज़ें बहुत ज़्यादा बिगड़ जाएंगी, लाइफ पूरा आप अफसोस करोगे कि मैं अच्छा ट्रेड लिया होता तो मुझे जॉब जल्दी मिल जाती। तो बात समझ में आई आपको कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। आपको मान लो किसी स्टूडेंट को इलेक्ट्रिकल पसंद है, किसी को सिविल पसंद है, सिविल इंजीनियरिंग पसंद है, वो अपना तैयार करेगा। मान लो किसी को इलेक्ट्रिकल पसंद है, मैं बात कर रहा हूँ इलेक्ट्रिकल, तो आप इलेक्ट्रिकल के लिए पहले देखो स्टार्टिंग के कम से कम जितने भी कॉलेज चूज करो सिर्फ सिर्फ इलेक्ट्रिकल के, आप लिस्ट बनाओ, एक से पचास तक बना लो जितना बना सकते हो। तो पहले पे भी इलेक्ट्रिकल रखो, दूसरे में भी रखो। मान लो हमें इलेक्ट्रिकल चाहिए तो हमने इलेक्ट्रिकल के लिए लखनऊ कॉलेज डाल दिया, कानपुर डाल दिया, गोरखपुर डाल दिया। तो तीन ये हमारा हो गया कि हमें लखनऊ में मिल जाएगा इलेक्ट्रिकल तो भी ले लूँगा, कानपुर में मिल जाएगा तो भी ले लूँगा, गोरखपुर में मिल जाएगा तो भी, गोंडा में मिल जाएगा तो भी, फैजाबाद में। इसी तरह से आप बहुत ज़्यादा लिस्ट केवल इलेक्ट्रिकल का बना लिए। फिर दूसरे नंबर पे टारगेट करोगे कि मुझे दूसरा ट्रेड कौन सा चाहिए अगर इलेक्ट्रिकल इनमें से नहीं मिलता है। तो हम मान के चलते हैं कि अगर दूसरे नंबर पे किसी को सिविल पसंद है तो वो इलेक्ट्रिकल जहाँ पे ख़त्म होगा उसके नीचे सिविल का स्टार्ट कर देगा कि इसके बाद अगर यहाँ तक नहीं भी मिलता है तो सिविल में, सिविल में अब लखनऊ में चाहिए, कानपुर चाहिए, गोरखपुर, जो भी चाहिए, आप अपना सरकारी कॉलेज से उठा उठा के लिस्ट तैयार करोगे और इसमें समय लगेगा। जल आपको जल्दी नहीं दिखानी है। मैं आपको इतना डिटेल में हर वीडियो समझा रहा हूँ कि एक भी मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, आपको कोई भी दिक्कत नहीं। इस चैनल से जुड़े होना। काउंसलिंग का अलग से प्लेलिस्ट बना दिया गया, जाके देखो, पूरा प्लेलिस्ट देख लो, पूरी कंफ्यूजन तुम्हारी दूर हो जाएगी। बहुत ज़्यादा वीडियो नहीं, स्पेशली टारगेटेड वीडियो तुम्हारे लिए दिया जा रहा है। तो कुल मिला जुला के कहानी समझ में आई तुम्हें इसका कि तुम्हें ट्रेड टारगेट करना है, वो ट्रेड चाहे जिस भी कॉलेज में मिल जाए ले लोगे, ठीक है। इलेक्ट्रिकल चूज किए, सिविल चूज किए, ठीक है, हो सकता है मैकेनिकल कुछ लोग चूज करें, कुछ लोग कंप्यूटर करें, ठीक है, कोई लोग इलेक्ट्रॉनिक्स करे, तो वे आपके ऊपर है। आप अपनी चार्ट तैयार कर लेंगे अपने रैंक के अनुसार। आपका रैंक जितना कम है, किसी का दो हज़ार रैंक है, किसी का पाँच सौ रैंक है, तो वो उतना कम कॉलेज चूज करेगा। जिसको लगता है कि नहीं मुझे और कॉलेज चूज करना की ज़रूरत है, तो अगर आपकी पाँच हज़ार के ऊपर रैंक है, मैं पहले बता दे रहा हूँ, पाँच हज़ार के ऊपर अगर रैंक है आपकी, तो पचास चॉइस मिनिमम तुम लॉक करना ही करना। दुकान वाले से करवा सकते हो चाहे जैसे भी, जितने ज़्यादा चॉइस किए रहोगे तुम्हें बाद में पछताना नहीं ना रहेगा कि हम दो कॉलेज और लॉक किए होते तो हो सकता है मिल जाए। इस तरीके से पूरा ये पी डी एफ आप डाउनलोड करके देख लेना गवर्नमेंट कॉलेज का, और ब्रांचेस क्या हैं, कौन कौन से मेन ब्रांचेस है, किसमें क्या क्या पढ़ना है, सब पे वीडियो है। काउंसलिंग का प्लेलिस्ट बनाया हूँ, जाके देख लो, सभी का तुम्हें मिल जाएगा। समझ में आ रही है बात? अच्छे से आपकी काउंसलिंग करानी है। अगर आपको समझ में आ रहा है, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट ज़रूर करेंगे, और कमेंट सेक्शन में अपनी जवाब को देंगे या अपने सवाल को पूछिएगा कि आपका कौन सा कॉलेज चाहिए, कौन सा ट्रेड चुनना चाहते हैं, या जो भी कंफ्यूजन हो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछेगा। All the best guys, I hope आपको अपनी पसंद का कॉलेज ज़रूर मिलेगा।